गुड मॉनिंग क्लास फर्स्ट एबियस चेप्टर 13 प्लांट्स यानि पौधे दियर और मैने टाइफ और प्लांट्स अराउंड अस हमारे चार तरफ कई तरह के पौधे पाय जाते हैं देलुक ब्यूटिफुल प्लांट्स ये सुन्दर होते हैं गेवस फ्लावर्स फ्लावर्स एंड वेडिटेवल्स क्या क्या होते हैं इसे फ्लावर्स के पौधे होते हैं फ्लावर्स के फ्लावर्स के पौधे होते हैं और सब्जियों के होते हैं Plants also give us fresh air, हमें फौदों से हमेशा क्या मिलती है, ताजा हवा मिलती है Here are given some pictures of plants, write down the name below each picture तो हमें यहां picture दी गई है, तो इसके हमें कुछ plants और पौदी दीए का है तो इनके नाम यहां लिखना है, इसे mango tree, rose plants, money plants and marigol plants Tie for plants, trees, some plants are very big and strong, कुछ पौदे जो होते हैं, बहुत बड़े और strong, मजबूत होते हैं इन्हें हम पीर कहते हैं, trees कहते हैं Some big trees are mango trees, बन्यान trees, नीम trees, coconut trees कुछ पीर जो होते हैं, जैसे कि mango trees, यह mango tree है, बन्यान tree है, और यह नीम का पीर है, बरगत का पीर है और यह coconut, यानी नाजिल का पीर है Next है हमारा serfs Some plants are small and busy कुछ plants जो होती हैं, छोटी और जाड़ी की तरह होती हैं, they are called serfs इन्हें हम serfs कहते हैं, serfs are smaller than trees यह जो होती हैं, पीड़ों से छोटी होती हैं Some serfs are rose, besie, marigold, jasmine, flowers, sunflowers, etc यानी flowers के जाड़ियां हैं, जो पौदे हैं, वो serfs में आते हैं से rose plants, marigold plants, jasmine plants, sunflower plants यह किसमें आते हैं, serfs में आते हैं Next है हमारा herbs Some plants are very small with beak stem कुछ पौदे हमारे छोटे और इनकी टेहनियां जो हैं, कमजोर होती हैं They are called herbs, इन्हें हम herbs कहते हैं Some herbs are coriander and mint etc जैसे कि हमारा धनिया और पुदिना, यह धनिया और पुदिना दिया गया है यह herbs के उधारन है Next है हमारा climbers Some plants are berry beak यह जो plants होते हैं, पौधे, यह कैसे होते हैं, क्रीम बर्स में कमजोर होते हैं They cannot stand straight यह खुद से खड़े नहीं हो सकते They need support to grow इनको खड़े होने के लिए support देना पड़ता है Some cream birds are pea plants, money plants, etc इनकी उधारन जो है, वो है pea plants यानि मटर फलियों का बेल जो बोलते हैं, money plants, तो यह money plants यानिक पैसों का पोधा बोला जाता है इसको तो यह दोनों हैं, यह हमारे green birds की उधारन है अब हमारा creepers Some plants cannot grow averse These plants grow along the ground यह कुछ plants हैं, जो fell कर नीचे जमीन पर बढ़ते हैं They are called creepers, इन्हें हम creepers कहते हैं जैसे कि हमारा watermelon and pumpkin and creepers तो यह क्या कहलाते हैं, जिसे watermelon है तो यह जो और pumpkin है, जिसे हमारा तर्बूच और कद्दू तो यह कहां लगते हैं, जमीन में लगते हैं तो यह क्या जमीन में, इनकी जाड़ियां जो होती हैं वहीं फैलती हैं और इनकी जो फल होते हैं, वो बड़े होते हैं नेक्स्ट है हमारा Parts of Plants Plants have different parts Plants यानि पौधों में कई parts होते हैं Roots, Stream, Leaves, Flowers and Fruit are the main part of plant हमारे पौधों के main plant कौन कौन से हैं? Main part, Root, Jडे, Stream, Leaves, Flower and Fruit यानि की फल, फूल, जड़े, तना और उसका तो यह जो हैं Parts of Plants है, important parts है Plants की जैसे first है हमारा Root Roots are the main part of plant Root यानि जड़े जड़े जो होती हैं, वो क्या होती है? Plants का main part है, they grow under the ground with soil यह क्या होता है? जड़े होती हैं, देख रहे हैं आप पौधे के अंदर इसकी जड़े कहा है? मिट्टी के नीचे तो यह क्या है? Root है यह तो यह कहा होती है? यह grow यानि पौधे को बढ़ने में मिर्द करती हैं और यह मिट्टी के अंदर होती है Next है हमारा stream stream is the upper part of plants stream जो होता है वो अपर parts of plants यानि plants के उपर का जो भाग यह बीट का है तो इसको तना बोलते हैं यह होता है stream grow about the ground it also provides support to plant इसकी support पर जो होता है हमारा पौधा टिका रहता है और यह देदेरे करके पौधे को grow यानि बढ़ाता है next है हमारा leaves leaves are the green parts of the plant पत्तियां leaves यानि पत्तियां जो होती है वो पौधे की क्या होती है हरी parts का trees का पौधे का जो है plants का part है green पत्तियां they are in different shapes and size यह अलग-अलग size और अलग-अलग तरह की होती है some are small and some are big, कुछ छोटी और कुछ बड़ी that make plants look different from one other यहाँ पत्तियां जो होती है वो पौधों को पत्तियों से अलग-अलग अलग लग देती है जिससे की वो अलग-अलग लगते है जैसे की people leaves यहाँ कुछ पत्तियां दी गहीं people की पत्ति है mango leaves, name leaves सबके shapes अलग-अलग है design अलग-अलग है इसके वाई से ही हम plants को पहचान सकते हैं कि यह किसका plants है flowers flowers are the most beautiful part of plants full जो है वो parts है, plants का बहुत important यानि सुन्दर है most flowers give us sweet और जो हमारा flower है वो बहुत सुन्दर and smell यानि मीठी सी कुष्बू इनमें से हमें आती है तो यह flower जो है plants का पार्ड है बहुत सुन्दर पार्ड से यह हमें smell यानि सुन्दर कुष्बू मीजी कुष्बू देते है तो यह जो हमारा plants का chapter है 13 वो complete हो गया है so read and the name बित्यरुब नानिया चो is gonna extract यह जक्ष्बू यह जक्ष्बू इस बीजवल ऩर्वणा कार्ड farklı यह जनमे स्ट्वड से